हाई गाईज मेरा नाम है संदीप आप देख रहे हो क्रोमा टेक यूट्यूब चैनल और इस वीडियो के अंदर हम यहां पर बात करेंगे लेटेस्ट एवलिशन XK 5.6.1 अपडेट के बारे में जो की काफी सारी फिक्सिस लेके आया है और इसके अंदर मैंने राइजन करनल क फ्लेश किया है और उसके उपर आपको मैं गेमिंग यहां पे चेकर वांगवा कैसी आपको देखने को मिलेगी वीडियो स्टार्ट करते हैं अब उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर से कर देना वीडियो पसना दिया तो लाइक जरूर स से डाला है तो आप यहां पे फ्लेश कर सकते हो अगर आप गेमिंग करना चाते हो बड़ गेमिंग परफॉर्मेंस एक बार चेक कर लेना राइजन करनल के साथ बागी सभी चीज़ें सेम है 5.6 अबडेट वाली अगर आपने वो वीडियो वाच नहीं की तो सभी चीज़ें मैंने वहां पे explain किया है सब कुछ आपको similar ही देखने को मिलेगा Evolver के अंदर आपको कुछ यहां पे changes देखने को मिलेगे themes के अंदर यहां पे एक bug आपको फिर से देखने को मिलेगा जो आपकी settings है वो almost यहां पे reset हो जाती है जब आप device को restart करते हो यहां पे आप देख सकते हैं यहां पे कुछ इस type से fonts वगरा सभी देखने को मिल जाएंगे बागी कुछ चीज़ें आपको Android 12 से मिलती हैं तो कुछ चीज़ें आपको मैं यहां पे दिखा देता हूँ like आप यहां पे देखोगे तो आपको quick setting tint style देखने को मिलता जो कि Oxygen OS Android 12 का देखने को मिलेगा और कुछ आप इस type से यहां पे enable कर सकते हो और जो rounded corners आपको यहां पे देखने को मिलते हैं Android 12 से तो ऐसे कुछ minimal changes आपको यहां पे देखने को मिल जाएंगे Android 12 से जिनको आप notice करोगे जब यहां पे use करोगे यहां पे आप rounded corners देख सकते हो यह DP3 से यहां पे लिए गए हैं यहां उनको port किया है या फिर उनको यहां पे include किया है कुछ इस type से तो यहां पे आप check out कर सकते हो कुछ minimal changes आपको मिलेगे इवने अगर आप यहां पे launcher के अंदर देखोगे तो कुछ इस type से आपको यहां पे एक bubble देखने को मिलेगा प्रिवियस से ही है तो मुझे लगा कि यहां पे यह जो है अभी include किया है Android 5 से अब बात करेंगे यहां पे device के certification की आपका device certified है without root आप banking apps यहां पे definitely use कर सकते हो और यहां पे बात करेंगे safety net की root के साथ यहां पे अगर आप rooted condition के अंदर हो तो आपको safety net API error देखने को मिलेगी जिसका fix already channel पे डाला है तो आप जरूर से उसको check out कर सकते हो अगर बात करें यहां पे DRM info की तो आपको widevine L1 sport मिल जाता है यह सबी चीज़ें same है और camera I think आपको यहां पे कोई भी नहीं मिलता मेरे पास Gcam 7.4 है जिसको मैंने migrate से install किया यहां पे 4K 30fps के उपर आप video record कर सकते हो and slow motion भी आपका यहां पे working है 1x4x के उपर so यह Gcam आप try कर सकते हो आपको कहीं भी दिक्कत नहीं आएगी कोई open camera पगएदा या फिर android का या फिर linijos based camera आपको नहीं मिलता अब बात करेंगे रॉम के smoothness की तो जो आपको blur option मिलता है उसको आप disable कर देना आपको कुछ इस तरीके से app opening या फिर closing speed देखने को मिलेगी जो की काफी अच्छी है बट यह वाली रॉम सबसे smoothest आपको नहीं मिलती यह चीज आपको यहां पे देखनी पड़ेगी कोई ऐसे lag major वगरा नहीं face करना पड़ेगा बट camera के साथ थोड़ा lag आपको face करना पड़ेगा इवन मैंने blur option वाला जो आपको एक option मिलता है Android 11 से वो भी यहां पे disable कर रखा है तो देख सकते हो कुछ इस टाइप से आपको ray management देखने को मिलेगा so average सा आपको decent सा यहां पे ray management देखने को मिलता है और ज्यादा आपको यहां पे कोई issue नहीं आने वाल even जो pill है वो भी काफी अच्छी से working है so काफी अच्छी आपको यहां पे optimization मिल जाएगी उसके साथ आपको pixel launcher मिलता है and अगर बात करें यहां पे developer options की तो यहां पे आपको developer options भी मिल जाएगे about के अंदर जाओगे तो still आपको android 11 से मिलता है but android 12 का आपको कुछ यहां पे features वगरा included मिल जाएगा और बागी सभी चीज़ें सेम है suggestion मगरा सभी चीज़ें आपको सेम ही देखने को मिलेंगी so यह कुछ minimal changes आपको इस ROM के अंदर मिल जाते है अब आपको इस ROM का मैं Geekbench score एक बार से check करवा देता हूँ क्या देखने को मिलता है so यह score आपको मिलता है 490 single core के उपर नहीं देने वाली so अच्छे से आप इस ROM को definitely as a daily driver use कर सकते हो अगर आप इस ROM को flash करना चाहते हो तो इसको simply upgrade कर सकते हो dirty flash कर सकते हो और आप इसके previous version के उपर हो और जो N2 2 benchmark score है वो है 2,24,000 के आसपास and जो GPU score है वो है 41,000 के आसपास so काफी अच्छा आपको यहाँ पे scores वगेरा देखने को मिल जाते हैं अब PUBG की performance चेक कर लेते हैं और जो मैंने scores आपको दिखाए वो इसके default kernel के उपर थे ना कि Ryzen के साथ अब यह gameplay है जो वो आप देखोगे Ryzen kernel के साथ चलो guys अब यहाँ पे बात करते हैं इस ROM के gaming performance की जो की Ryzen kernel के साथ आपको यहाँ पे मैं show करने वाला हूँ so Ryzen kernel के साथ मैंने कोई यहाँ पे hitting issue face नहीं किया even आप FPS भी देखोगे तो आपको काफी उपर stable type देखने को मिलेगा 54 से लेके 52 या फिर इतना आपको देखने को मिल जाएगा 59 के असपास भी आपको देखने को मिलेगा so FPS काफी अच्छा है काफी stable type आपको देखने को मिलेगा ज्यादा आपको FPS drop ज्यादा नहीं देखने को मिलेगा बट उतनी ज्यादा optimized आपको ROM नहीं मिलती कि आप यहाँ पे इसके उपर hardcore gaming कर लो so यह चीज़ आपको ध्यान में रखनी है अगर आप यहाँ पे जो है एक normal user हो pixel UI चाहिए साथ में customizations और थोड़ी बहुत game आप कर लेते हो so यह आपको ROM यहाँ पे निराश नहीं करेगी काफी अच्छी आप यहाँ पे gaming कर सकते हो बड़ hardcore gamers के लिए यह वाली ROM आपको नहीं मिलेगी so इस चीज़ का ध्यान रखना है बाकी कोई आपको ऐसे heating issue नहीं आएगा और कुछ ज्यादा frame drops आपको नहीं face करने पड़ेंगे so बाकी आप यहाँ पे previously यहाँ पे update वाला वीडियो ज़रूर से check out कर सकते हो heavily ही use किया है मैंने and charging speed काफी अच्छी है कोई आपको charging के अंदर issue नहीं आएगा so देख सकते हो last charge 13 hours ago किया है and screen usage है 2 hour 38 minutes का and still 43% जो है battery भी available है and मैंने heavy applications यहाँ पे run किया है so battery backup काफी अच्छा है according to me कोई मुझे यहाँ पे ज्यादा battery drain नहीं face करना पड़ा मैं यहाँ पे जो है mostly यहाँ पे heavy applications बगरा use करता हूँ N2 2 Geekbench बगरा या फिर PUBG को test करने के लिए so basically काफी अच्छा battery backup आपको overall यहाँ पे मिल जाएगा तो इस वीडिये के लिए गाईस बस इतना ही I hope कि आपको यह वीडियो पसंदा ही होगी अगर पसंदा है तो लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब करना एंड मैं मिलता हूँ आपसे एक अगली न्यू इंटरस्टिंग वीडियो के साथ